कॉंग्राचुलेशन्स एवरीवन, कॉंग्राचुलेशन्स और खास करके मैं सबसे ज्यादा बधाई देना चाहूंगा रिया शास्त्री और उसकी टीम को जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को हासल करने के लिए पिछले आठ महीनों से दिन रात एक कर दिया था इसलिए आज के ये सारे जाम रिया और उसकी टीम के नाम ही होंगे मिस्टर मित्तल के इतना कहते ही वो पूरा का पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ा हट सी गुण जुठा था और वहां मौजूद हर शक्स रिया को बधाई देने के लिए उससे हाथ मिलाता नजर आ रहा था पर धीरे धीरे रात के बढ़ते ही एक-एक करके सब अपने अपने घरों के लिए निकलने लगे थे आज रिया की काम्याबी का दिन था इसलिए सब के कहने पर उसने कुछ ज्यादा ही पीली थी तभी तो जैशने के खुमार में वो अकेली ही बैठ कर गुन-गुनाने में लगी हुई थी क्या रिया तुम अभी तक यहीं बैठी हो? मैं कितनी देर से बाहर खड़ियो कर तुम्हारा वेट कर रही थी? यह आवाज थी आशी की जो रिया की पर्सनल सेक्रेटरी कम उसकी दोस्त ज्यादा थी अरे आशी तुम क्यों क्या हुआ? मेरा इंतिजार क्यों कर रही थी? रिया ने लड़खड़ा थी आवाज में आशी से पूछ लिया क्या मतलब आज तुमको घर नहीं जाना है क्या? जतिन कितनी देड़ से हमारे लिए ही बाहर खड़ा है आशी जतिन तुम्हारा बॉइफरेंड है वो तुमको लेने आता है ये बात तो मेरी समझ में आती है पर हर बार उसका मेरे लिए रुकना मुझे ठीक नहीं लगता इसलिए आज तुम जतिन के साथ अकेले जाओ मैं अपने आप घर चले जाओंगी नशी में भी रिया को सही गलत का बखूबी अंदाजा था अपनी हाला देखे तुमने रिया सीधी खड़ी तक नहीं हो पारियो तुम ऐसे में मैं तुमको अकेले घर जाने देने का रिस्क नहीं उठा सकती और ये कहकर आशी रिया को अपने कंधों का सहरा देते हुए बाहर गाडी तक ले आई जहां उसका बॉइफरेंड जतन बेचैन होकर टहलता हुआ उसके आने का इंतजार कर रहा था लेकिन आज भी आशी के साथ रिया को देखकर उसका मूड खराब हो गया फिर भी रिया को पकड़ने में उसने आगे पढ़कर आशी की मदद की इसके बाद उन दोनों ने मिलकर रिया को पीछे वाली सीट पर लेठा दिया पर वो अपने होश में थी ही कहाँ इसलिए शायर लेटते ही सोने लगी लेकिन गाडी स्टार्ट करते ही जतन का भुन-भुनाना चालू हो गया यह सब क्या है आशी रिया तुम्हारी बॉस है इसलिए मैं कुछ बोलता नहीं हूँ लेकिन अब तो हदोंने लगी है आज मैं तुम्हारे साथ कुछ वक्त गुजारना चाहता था पर आज भी यह एक्स्ट्रा लगिज की तरह हमारे साथ चिपक गई है आशी ने जतिन के मुग पर हाथ रख कर उसको चुप कराने की कोशिश की यह तुम क्या करे हो जतिन थोड़ा धीरे बोलो अगर कहीं रिया ने सुम लिया तो गजब हो जाएगा क्या गजब हो जाएगा अब अगर इसकी कोई परसनल लाइफ नहीं है तो इसमें हमारी क्या गलती फिचारी सिंगल है अभी तक ऐसे में अकेले घर कैसे जाती मिंगल होगी किसी के साथ बंदी में कुछ तो खास बात होनी चाहिए सिर्फ शकल ठीक ठाक होने से सब कुछ नहीं होता न देर रात तक आफिस में रुकना, शराब, पीना माबाप है नहीं तो रोक टोक करने वाला भी कोई नहीं है काम के अलावा कुछ आता ही का होगा इसको जतिन ने रिया के उपर व्यंग्य कसने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी लेकिन आपस में बातें करते हुए उन दोनों ने ही पीछे की तरफ थ्यान नहीं दिया क्योंकि जिस रिया को वो नींद में डूबा समझ रहे थे दरसल आखें बंद करके वो उन दोनों की सारी बातें सुन रही थी जिसका पता उसकी भीगी पलकों से लग रहा था क्योंकि ये सब सुनकर वो काफी दुखी हो गई थी जिन्दिके के जिस मुकाम पर आज मैं हूँ लोगों को वो नजर नहीं आता दिखता है तुबस मेरा अकेला रहना और शादी शुदा ना होना पता नहीं इनकी नजरें इस से आके बढ़कर दीख क्यों नहीं पाती पर ये सब सोचते हुए भी उसने सोने का नाटक उसी तरह से बदस्तूर चारी रखा आज का दिन उसकी जिन्दगी का सबसे खास्तन था लेकिन रात ने जैसे उसके सारे जोश को ठंडा कर दिया था क्योंकि घर पहुँचकर उसको नशे में देखकर मेरा राधा चाची का प्रवचन भी चालू हो गया कितनी बार कहा है इस लड़की को कि अभी ओफिस ओफिस खेलना बंद करके अपनी शादी ब्यागी तरफ सोचे पर इसको तो जैसे काम के अलावा कुछ और नजर ही नहीं आता अब आज ये ओफिस वालों ने नचाने किस खुशी में इसको इतनी शराब पिला दी राधा चाची का तो ये हर रोज का काम था इसलिए उनकी बातों को अंसुना करते हुए रिया ने सीधा अपने कमरे में जाकर दरवाजे को अंदर से बंद कर लिया जतन और आशी की बातों की वज़़से पहले से ये उसका मोट खराब हो चुका था और अब राधा चाची के भाशन ने बची-खुची कसर पूरी कर दी थी इसलिए रिया ने अपने सैंडल्स को जैसे तैसे कमरे में इधर उधर फेका और खुद सीधा जाकर अपने आपको बिस्तर के हवाले कर दिया अगली सुभा उसकी आँख काफी देर से खुली इसके बावजूद शायद रात के नशे के कारण उसके सर में काफी दर्द हो रहा था इसलिए उसने रजाई के अंदर से ही राधा चाची को आवाज लगाते हुए उनको नीमू पानी लाने के लिए कहा राधा चाची मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है इसलिए प्लीज एक गलास नीमू पानी ले आना नीमू पानी से पहले ये बताओ बेटा कि अब तुमारी तब्यद कैसी है अपने लिए इस पिल्कुल अनजान सी आवाज को सुनकर रिया तुरंत ही रजाई से अपनी गर्दन को बाहर निकाल कर उठके बैठ कई लेकिन ये क्या हो गया था? क्या वो अभी तक नेन में ही थी या फिर जागती आखों से ही कोई सपना देख रही थी? क्योंकि इस वक्त उसके सामने चाय का कप लेकर जो औरत खड़ी थी, वो राधा चाची तो बिल्कुल भी नहीं थी इस तरह से टुकुर टुकुर क्या देख रही हो बिटा? मैं जानती थी, मेरी बेटी को कुछ नहीं हो सकता, वो बहुत बहादुर है इस तरह से किसी अनजान औरत को अपने कमरे में देख कर रिया पूरी तरह से चौंक गई थी उस औरत का चेहरा काफी गंभीर और इमोशनल नजर आ रहा था आज तुझे मुझसे एक वाता करना होगा, कि चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन तू फिर कभी इस तरह से अपने आपको नुकसान पहुँचाने के कोशिश नहीं करेगी चल खा मेरे सर की कसम और इसी के साथ उसने रिया की इजासत के बगैर उसके हाथों को पकड़ कर अपने सर पर रख दिया उस औरत के हाथ लगाते ही रिया के सारे शरीर में जैसे जुर जुरी सी फैल गई अचीब मामला था ये सामने खड़ी औरत ने तो आँखें खोलते ही उसको अपनी बेटी बना लिया था लेकिन उसके पास तो कोई भी मा नहीं थी जब से उसने होश संभाले थे तब से अपने आपको अनाथी पाया था अशरे के मारे रिया की आँखें चार गुना ज्यादा चौड़ी हो गई थी उसके एक एक शब्द में रिया के लिए इतना ज्यादा प्यार और मनुहार छुपा हुआ था जो कि सिर्फ एक मां के साथ ही हो सकता था लेकिन मैं किसी की बेटी कैसे हो सकती हूँ? इस सवाल के साथ ही रिया खुद से खुद को ही जग जोड़ने में लगी हुई थी उसने अपनी आँखों को मसलते हुए खुद को जगाने की भी कोशिश की लेकिन नतीजा हर बार वही निकल कर आ रहा था पर वो औरत तो रिया को अपने सामने देख कर इतनी खुश हो रही थी कि शायद उसको कुछ भी और सोचने का ध्यानी नहीं आया था रिया अभी तक अपनी उस मेंटल स्टेट से बाहर ही नहीं निकल पाई थी इसलिए हार कर रेवती यानि उसकी मां को ही एक बार फिर से उसको टोकना पड़ा इस तरह से घूरना बंद कर सुबह सुबह कोई नया नाटक करके मुझे परिशान करने की कोशिश मत कर वैसे भी तेरे कारण मैं पूरी रात रो चुकी हूँ, इसलिए अब चुपचाप से उठ जा रेवती ने प्यार भरी जड़की देती हुए उससे कहा रिया इन सब को सच नहीं मान पा रही थी और इसमें उसको कुछ जूट भी नजर नहीं आ रहा था क्योंकि किस से कहानियों में मा को लेकर उसने आज तक जितनी भी बातें सुनी थी रेवती उन सभी पैमानों को पूरा कर रही थी लेकिन वो तो पिछले 20 सालों से अनात होने के अपनी बदकिस्मती के साथ ही जीती आई थी ऐसे में अब अचानक से ऐसा कुछ भी होने की कल्पना करना बेवकूफी ही कहला था वो अभी तक कुछ भी समझ नहीं पाई थी रात तक तो सब कुछ बिल्कुल ठीक ठाग था पर सुबा होते ही जिन्दगी 360 डिगरी खूम कैसे सकती थी अभी तक रिया के मूँ से एक भी शब्द नहीं निकला था लेकिन सवालों की चक्र में घूमते हुए उसके होट अपने आप ही खुल गए आप लेकिन इस सवाल को आगे बढ़ाने से पहले ही जैसे उसके दिमाग में बिजली से चमकने लगी क्योंकि उसके अंदर से आती एक आवास ने भी उसको वही करने के लिए कह दिया जैसा कि रेवदी ने उससे कहा था कि उस औरत को उसको मा कहकर बुलाना था लिया की तो जैसे बुद्धी ही घूम गई क्योंकि रात में तो वो अपने पलंग पर ही सोई थी पर इस वक्त वो जमीन पर कैसे आ गई थी कहीं मैं रात को सोते सोते अपने बैट से गिर तो नहीं गई थी लेकिन क्या नेंद में गिरने भर से लोकेशन भी चेंज हो जाती है और तो और क्या इस तरह से मा भी मिल सकती है जब रिया अपने मन में इंसारी बातों को सूचने में लगी हुई थी उसी वक्त रेवती उसके लिए चाय नाश्ता लाने की बात कहकर वहां से चली गई लेकिन उसके जाते ही रिया ने अब जाकर अपनी रुकी हुई सांस को एक ही बार में नीचे करके एक ठंडी आ भरी ओ माई गॉड रिया रिया या तो सब गत सॉलिट तरीके से कड़बर लग रहा है कहीं प्रोजेक्ट हाथ से जाने के कारण फिर राइवल कंपनीज की कोई नई चाल तो नहीं है ऐसा लग रहा था जैसे हमेशा सिंसेरली और लॉजिकली सोचने वाली रिया के दिमाग का वो हिस्सा भी छुट्टी पर चला गया था इन बातों को सोचते सोचते अब उसके सर में जोरों का दर्थ होने लगा था दवाई का डबा देखने के लिए उसने अपनी نजरों को ऊपर किया और इतनी देर में पहली बार उसकी गरदन को ठीक तरीके से उस कमरे का मुआइना करने का मौका मिला और अब जो कुछ भी उसकी आँखें देख रही थी, उसके लिए वो किसी भी हालत में किसी सदमे से कम नहीं था रिया के उस शांदार कमरे का हर एश्वाराम जैसे किसी ने पलक छपका कर गायब कर दिया था उपर से उस चररर करके घूमते होए पंखे की आवाज जैसे उसको मूँ चिड़ाने में लगी हुई थी, जिसकी हवा इतनी शांदार थी कि उसको भी नहीं लग रही होगी इसलिए वो जट से अपने दोनों हाथों से सर को पकड़ कर बैठ गई, लेकिन सर पर हाथ जाते ही उसे कुछ अलग सा महसूस हुआ ठीक से टटोलने पर उसको पता चल गया कि उसके सर पर पट्टी बंधी हुई थी, जो कि अभी भी थोड़ी सी गीली लग रही थी, याने कि शायद उसकी ये चोट अभी भी ताजी ही थी पर कल तो मेरा कोई भी आक्सिडन्ट नहीं हुआ था, फिर मुझे चोट कैसे लग सकती है इतने महीं ड्रेसिंग टेबल के शीशे पर नजर पढ़ने से उसके मुझसे तो चीख ही निकल गई ये कौन है और मैं इसके गेड़ अप में क्या कर रही हूँ, मेरी शकल कहा गायब हो गई उसके इन सभी सवालों का लबो लबाब यही था, कि ये रिया होकर भी वो रिया नहीं थी मगर अगर ये रिया नहीं थी तो फिर उसको अपनी बेटी कहने वाली उस ओरत यानिकी रेवती ने उसको रिया कहकर क्यों पुलाए था और ये उसके सर पर पट्टी क्यों मदी थी? क्योंकि बहुत याद करने के बाद भी उसको अपने साथ किसी भी तरह के अक्सिडन्ट होने का सबूत नहीं मिल पा रहा था बस बस अब अगर इसके आगे मैंने कुछ भी सोचने की कोशिश की तो मैं सरूर पागल हो जाओंगी उसके सवाल तो जैसे खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे थे तभी उसके नजर दीवार पर टंगे एक बहत पुराने स्टाइल के कैलंडर पर चली गई अभी वो उसके पास पहुंचती कि इससे पहले ही अपने हाथों में नाश्टा लेकर एक बार फिर रेवती वहां गई क्या देख रही है पिटा कैलंडर हाँ साल के शुरू होते ही तू खरीद कर ले आई थी कौन सा साल अब क्या तू ये भी भूल गए कि ये 1983 चल रहा है रेवती का ये जवाब सुनकर रिया के लिए अपने आपको गिरने से संभालना मुश्किल हो गया था क्योंकि उसकी जिन्दकी की घड़ी 40 साल पीछे यानि कि 2023 से 1983 में लोटाई थी ये सब कुछ जो भी हो रहा था क्या वो हकीकत नहीं कोई सपना था कल रात ऐसा भी क्या हुआ था रिया के साथ जो वो यहां आ गई थी रिया इस लड़की के शरीर में कैसे और क्यों पहुँची थी क्या वो इस नई जिन्दकी को अपना पाएगी कहीं इस घर के लोगों को उसकी सचाई का पता तो नहीं चल जाएगा क्या लगता है आप लोगों को क्या होंगे इन सभी सवालों के जवाब ये जानने के लिए सुनते रहे हमारी ये नई सीरीज रिया ने घर छोड़कर जाने की बात तो कर दी थी पर अपने बीसमें जनम दिन पर ही मर जाने वाली रिया को ये बात मन्जूर नहीं थी ऐसी गलती करने की कोशिश मत करना रिया मेरी मां के लिए तुमको इतना एमोशनल होने की कोई जरूरत नहीं है साफ था कि अनाथों की जिन्दकी के अनुभवों को जहिल चुकी रिया के फैसले में उसका मन उसके साथ नहीं था दरसल इस घर से निकलने का डिसीजन लेने के पीछे रिया के पास एक और कारण था वैसे तो हमेशा से ही एक परिवार के लिए तरस्ती आई थी वो पर अगर मां और इस परिवार में से किसी एक कुछ चुनने की बात थी तो फिर उसको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं थी मां की तरफ बाला पलड़ा हमेशा ही जुका रहने वाला था फिर बड़ी मुश्किल से तो उसको दूसरी जिंदगी का एतोफा मिला था इसको लड़ते जगरते हुए गुजार देना किसी बेवकूफी से कम नहीं था इसलिए वो रेवदी को अपने साथ लेकर वहां से जाने के लिए तयार हो गई थी पर वो आवाज लगातार ही उसका रास्ता रोपने की कोशिश कर रही थी रूप चाओ रिया मत करो ये बेवकूफी पहले तुम एक बार मेरी पूरी बात तो सुन लो फिर जो चाहे फैसला कर लिना रेवदी की इतनी बेज़दी होने के बाद अभी-अभी उसकी बेटी बनी लिया वैसे तो आपको सुनने समझने के मूड में थी नहीं लेकिन फिर भी इस आवाज को अंसुना नहीं कर सकती थी वो क्योंकि माँ पर पहला हग तो उसी का था मा तुम कमरे में जाकर अपना सामान समिट लो तब तक मैं भी अपना सामान पैक कर लेती हूँ पर ये तो उसका एक बहाना था कुछ देर के लिए अकेले रहने का क्योंकि उसको अपने मन की बात भी तो जान नहीं थी हाँ कहो क्या कहना चाहती हो क्या कहूँ, क्या तुम पागल हो गई हो, जरा सी बात पर घर छोड़ कर जा रही हो जरा सी बात, तुमको ये जरा सी बात लगती है क्या उस बुड़िया ने मेरी मा के उपर हाथ उठाया है and by the way, मैं उनको मेरी मा क्यों कह रही हूँ, वो तुम्हारी मा भी तो है रिया ने उस मर चुकी अपनी हमनाम की आत्मा को जग जोड़ने की कोशिश की थी तो क्या हुआ यार, एक थपड़ खालने से क्या वो छोटी हो गई, उनके लिए कोई नई बात नहीं है मैंने तुमसे पहले ही कह था, कि उनके बारे में जियाता सोचने की जरूरत नहीं है सरा सोचो, यहां से जाकर तुम करोगी क्या, क्या खाओगी, क्या पीओगी, कैसे जीओगी चार गालियां पढ़ने के बावजूद भरपेट खाना तो मिल जाता है ना यहां पर लेकिन वो तो शायद मा बेटी के रिष्टे की गर्माहट को कभी मैसूस ही नहीं कर पाई थी तबी तो रिया को यकीन ही नहीं हो रहा था, कि किसी की सोच इस तरह की भी हो सकती थी I can't believe this रिया, उस दादी ने हमारी मा को मारा है और तुमको ये कोई बड़ी बात नहीं लग रही किस तरह की बेटी हो तुम, हरे बेटी ना सही तु कम से कम एक औरत होने के नाते उनके साथ खड़ी तो हो जाती इस वक्त रिया को अपने आप पर बहुत गुसा रहा था, क्योंकि आखिरकार ये आवाज आदोस के अंदर से ही रही थी लेकिन वो यहीं पर खामोश नहीं हुई थी तुमको मा का प्यार बिना किसी शर्ट के मिल गया ना, इसलिए तुम्हें इस रिष्टे की कदर नहीं है लेकिन ज़रा जाकर मेरे जैसे किसी अनात बच्चे से पूछो, तो वो तुमको इस एक शब्द की एहमियत समझा देगा आज जब मैंने उनको पहली बार मा कहकर बुलाया था, उसी वक्त से मैं अपने आपको दुनिया का सबसे खुश किसमत इंसान मानने लगी मेरी बात को समझने की कोशिश करो रिया पर मौत के साथ ही उस रिया के एहसास भी शायद मर गए थे तभी तो वो अब भी अपनी जिद पर अड़ी हुई थी पर एकीस्वी शतावदी के रिया ने किसी भी गलत बात के आगे जुकना नहीं सीखा था नई अब तुम मेरी बात सुनो कि मैं मेहनत करके अपना और अपनी मां का पेट पाल सकती हूँ लेकिन जीवन के बीस सावन देख चुकी रिया का अनुभाव कुछ और ही कहता था भूखी मर जाओगी यहां पर अगर जीना है तो तुमको भी वही करना पड़े का जो मैं किया करती थी क्यानि कि चोरी पर इस रिया को तो अपने बल पर जीने का पूरा अनुभाव था नहीं वो बड़े किस्मत वाले होते हैं जने एक ही जिंदीगी में दो-दो बार जीने का मौका मिलता है मुझे वो मौका मिला है और इस मौके के साथ ही मुझे मा भी मिली है जिनकी आँखों में आंसु का एक कत्रा भी नहीं आने दूंगी मैं इसके बाद कुछ भी कहने सुनने में अपना वक्त गवाएं बिना रिया सीधा रेवदी के पास पहुंच कई थी रिया का चेहरा भले ही गुस्से से भरा हुआ था लेकिन अपनी मा के लिए उसकी आँखों में बेशुमार इज़त नजर आ रही थी जिसको रेवदी भी साफ साफ देख सकती थी मुझे यकीन ही नहीं हो रहा बेटा, ये तुम ही हो मुझे तो लगता था कि शायद तुम कभी भी मेरी तकलीफ नहीं समझ पाओगी लेकिन भगवान हर जन्म में मुझे तुम्हारी ही मा बनाए ये कहकर एक बार फिर रेवदी ने रिया के सर पर अपना हाथ रख कर उसे आशिरवात दे दिया लेकिन उसको तो मालूम ही नहीं था कि उसकी ये बातें इस रिया के साथ-साथ उसके खुद की बेटी भी सुन रही थी जिसको अब अपनी सोच और मां के साथ अपने खराब विवहार को याद करके बुरा लग रहा था इतनी देर में पहली बार उसको रिया से जलन होने लगी थी मुझे कभी भी मेरी मां का आशिरवात नहीं मिल पाया मैं तुम्हारे जैसी क्यों नहीं थी रिया तुम्हारे उपर इतने इमोशनल डालॉग सूट नहीं करते इसलिए जाद सेंटी होने की जरूत नहीं है और चुपचाप ये बताओ कि रात गुजारने के लिए हमें यांक किसके घर में जगा मिल सकती है लेकिन रिया का सवाल सुनकर दूसरी तरफ सननाटा चागया था तबी उसको अपनी तरफ आता देखकर गाउं के लोगों ने एके करके अपने घर के दर्वासे बंद कर लिए ये सब देखकर रिया की समझ में सारा माजरा आ गया अब इन लोगों को तुमसे क्या परिशानी हो गई? वो इनको लग रहा होगा कि कहीं मैंनके घर का कोई सामान उठा करना ले जाओ इस बार अंदर से जेपती हुई सी आवास आई थी क्या? क्या निकि तुम चोरी के साथ साथ डखैती भी क्या करती थी? एक बार फिर सो उससरफ पिंड्रॉप सालन्स हो गया था और रिया हैरान परिशान होकर चारों ओर देख रही थी इसी अली बाग में उसका शांदार विला था लेकिन उसने तो कभी सोचा ही नहीं था कि 40 साल बाद जो जगा उसको जन्नत लगने वाली थी 40 साल पहले वहाँ भूतों के लोटने जैसा सन्नाटा पसरा रहता होगा हे भगपान मेरा विला यहीं कहीं आसपास ही बनेगा कभी कभी रिया को समझ ही नहीं आता था कि वो इस जिंदगी को अपना बना ले या फिर उस जिंदगी की यादों में डूप जाए जिसने उसको पाल पोस कर इतना बड़ा किया था उसके मजबूरी थी कि रेवदी को अपने रियाक्शन भी नहीं दिखा सकती थी लेकिन रेवदी तो एक माँ थी इसलिए कहती थी कि गलत सलत काम मत कर अब देख लिया उसका नतीजा किसी ने हमसे एक गिलास पानी के लिए भी नहीं पूछा उल्टा सबने अपने दर्वासे ऐसे बंद कर लिये मानो कोई भूत देख लिया हो रिया के पास सर जुका कर रेवदी के उलाहने सुनने के अलावा तूसरा कोई रास्ता नहीं था लेकिन रेवदी अपनी बेटी को इस तरह से उदास नहीं देख सकती थी इसलिए उसने तुरंथी सर छुपाने के लिए छट ढून ली थी चलो इस गाउंसे बाहर की तरफ एक जोपड़ी खाली पड़ी है वहीं चलते हैं रिया ने जट से रेवदी की बात मान ली थी क्योंकि एक तो वो ठक गई थी और सर पर चोट लगी होने के कारण उसको चक्कर भी आने शुरू हो गए थे लेकिन कुछ दूर जाने पर जैसे ही उसकी नजर जोपड़ी पर गई क्या हम यहां रहने वाले हैं तो और क्या अब इस समय इस वीरान जगा पर इससे बैतर कुछ नहीं मिलेगा हमें चालीस साल बाद इसी वीरान जगा की कीमत आस्मान छू रही होगी मा लेकिन रिया अपनी इस बात का सबूत रेवती को कैसे देती इसलिए मन की बात मन में ही रहने दी पर यहां सब कुछ इतना भी आसा नहीं होने वाला था क्योंकि लिया को तो मुंबई शेहर में अपने 5000 वर्क फुट के पैंठाउस में रहने की आदत थी वो भला कैसे यहां मच्चरों के बीच में रात गुजार पाती और इस जोपड़े को तो जोपड़ा कहना भी उसकी बेज़दी ही होती क्योंकि उसके अंदर रहने और आसमान के नीचे रहने में कुछ खास अंतर नहीं था कि तुम मुझे कहां ले आई मा इतनी गंदगी में तो मैं खड़ी भी नहीं हो पाऊंगी यहां की जमीन कितनी गंदी यह कहकर घपराते हुए रिया उस जोपड़े से बाहर जाने लगी कितना मना किया था मैंने के बिना सोचे समझे घर मत छोड़ो लेकिन उस वक्त तो हमारी मैडम जी के सर पर आत्म सम्मान का बहुत सवार हो गया था अरे दो-चार दिनों में तुम्हें भी उनकी तरह रहने की आदत पढ़ जाती लेकिन नहीं अपनी तो वैलियू कभी थी ही नहीं ना तो जिन्दा रहते हुए किसी ने बात मानी ना मरने के बाद कोई सुनने को तयार हुआ तो भुग तो अब मुझे क्या करना है मच्छर कौन सा मुझे काटने आ रहे है अंदर से आती आवाज रिया को ताने देने का एक भी मौका छोड़ने को तयार नहीं थी एक दुरिया खोदी परिशान थी उपर से उसकी बकवास और उपर से देवधी ने भी उसको ही समझाना शुरू कर दिया था ये तुझे क्या हो गया है बेटा तु तो बहसों के तबेले में भी बिना किसी शिकायत के कितने आराम से सोचाती थी लेकिन अब ये कैसी बहकी-बहकी बातें कर रही है पहसों के तबेले में उस नजारे के बारे में सूच कर ही रिया को उल्टी हाने लगी थी आज तो मेरा तुम्हारे पैर छुने का मन कर रहा है मा संदगी में पहली बार तुमने मेरी तारीव की है I love you मा मरने के बाद भी तुम हमेशा मेरे दिल में जिन्दा रहोगी अपनी तारीव सुनकर उस आत्मा में भी जैसे जान आ गई थी लेकिन रिया के लिए उस आवाज को एक सेकंड भी और जिलना मुश्किल होने लगा अकर तुने एक सेकंड के अंदर अपना मुँबंद नहीं किया न मैं तरह सर फुर दूँगी सरा होश की बात कीजे मैडम अभी भी आपके सर की पट्टियों का लाल रंग ताजा ही है इस वक्त रिया की हालत का अंदाजा उसके अलावा कोई और नहीं लगा सकता था दिल तो कर रहा था कि अंदर बैठी उस बूतनी को जान से मार डालती लेकिन बाहर से बिना कुछ कहे उसको रेवदी की बात माननी पड़ी थी खर किसी तरह दुनिया भर को कोजते हुए रात तो गुजर गई थी लिकिन सुबह उठने के बाद मुँ में कुछ भी डालने के लिए घर में अनाज का एक दाना भी नहीं था पर ये बैठ कर कुछ भी सूचने में समय बरबाद करने का वक्त भी नहीं था क्योंकि एक तो सुबह से माने भी कुछ नहीं खाया था उपर से उसकी दवाई का टाइम भी होने लगा था इसलिए लिया को खड़ बड़ी होने लगी थी मा तो बस कुछ दे रुख जा मैं अभी खाने के लिए कुछ लेकर आती हूँ कहने को तो उसने मा से कह दिया था पर ये तो वो खुद भी नहीं जानती थी कि वो जाती तो कहां जाती क्या करती लिकिन घर में चूला तो जला नहीं था इसलिए उसने बाहर जाकर हर घर का दरवासा खटखटा कर उनसे काम मांगना शुरू कर दिया काकी कोई काम मिलेगा क्या? तुझे काम दे कर क्या अपने घर में डाकर डलवाना है? चल भागे हांसे? हर जगा से उसको बस यही जवाब मिलता. घर पर मा भूग से बेहाल हो रही होगी? यह सोच सोचकर रिया की जान निकलती जा रही थी. बड़ी मुश्किल से एक दुकांदार उसको अपनी दुकान के आगे जाडू लगाने का काम देने के लिए तयार भी हुआ, तो वहाँ खड़े दूसरे लोगों ने उसे भड़का हो गई थी. पर धुन की पक्की रिया ने हार नहीं मानी थी, और आखिरकार बोजह उठाने के बदले में चार पाव मिलने के काम ने मा से किये हुए उसके बादे को पूरा कर दिया. लेकिन पेट की भूग एक ही बार के खाने से भला कहां शांत होने वाली थी. इसलिए मा क हाथ पैर जोडने के बाद भी किसी ने उसकी तरफ देखा तक नहीं था. आखिर में ठक हार कर एक पेड़ के नेचे बैठी रिया को अचानकी अंधेरे में रोशनी के किरन साफ साफ नजर आने लगी थी. क्योंकि अब उसको एक ऐसी जड़ी बूटी मिलने वाली थी, जिस सब कुछ उसके सूचने के मुताबिक ही होने वाला था. इन परिशानियों से तंग आकर कहीं रिया अपना होसला हार तो नहीं जाएगी. ऐसे में क्या रेवती अपनी बेटी को संभाल पाएगी? क्या लगता है आप लोगों को? क्या होंगे इन सभी सवालों के जवाब? य उसके लिए उसको खुद भी अपने उपर हैरानी हो रही थी. वैसे एक बात तो थी, कि मा शब्द कहना उतना भी मुचकिल नहीं था. तो क्या मैंने अभी-अभी अपनी मा से बात की? इतनी बड़ी बात हो गई है, फिर भी मैं इतनी नॉर्मल कैसे हूँ? अपने मन की हाल क्योंकि ये तेरी मा ही है अब. लेकिन रिया के सेंटेंस में मा के अलावा और भी बहुत कुछ था, जिसने दादी के लिए आग में घी डालने का काम किया था. तो अब हम तेरे लिए ऐसे वैसे लोग हो गए हैं? दादी ने रिया से दोगुनी आवाज में चलनाने की कोश सकता था. आज तक जो कुछ भी आपसे मिला है मैं तो वही लोटा रही हूं आपको. आपने कभी भी मुझे अपनी पोती तो माना नहीं. मैं आपको दादी मानकर अपनी मा का अपमान करने की इजासत नहीं दे सकती. ये कहकर लिया ने तुरंत ये सहारा देकर रेवदी को बगल में खड़ा कर दिया. रेवदी के लिए भी ये सब इतना अप्रत्याशित तरीके से हो रहा था कि वो रिया पर से अपनी नजरे नहीं हटा पा रही थी. एक दूसरे को देख कर उन दोनों की ही आँखें नम हो गई थी. पर फिर भी रेवदी अपनी सास से बहुत डर रिया ने दो टूक शब्दों में अपना फैसला सुना दिया था. उसको समझ नहीं आ रहा था कि ये सब वो क्या और कैसे बोल रही थी. भले ही वो मिजास से काफी बोल्ड थी पर उसका स्वभा और जगडालू नहीं था. लेकिन इस वक्त उसको देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो सबसे एक साथ निपटने के लिए तयार हो चुकी थी. और हाँ दादी, आप भी एक बात कान खोल कर सुमलीजे. मैं और मा इस घर से कहीं नहीं जाएंगे. आपसे जो कुछ भी करते बनता है करके देख लीजे. एक बात और, आइंदा से अगर आप में से किसी ने बलकि वो तो दूसरों के सामने भी रेवती को कुछ भी सुनाने से बास नहीं आती थी. और इसलिए वहां खड़े सभी लोग हक्के बक्के होकर रिया और रेवती की ओर देख रहे थी. क्योंकि उन में से किसी को भी रिया के इस तरह से पाला बदल लेने की उम्मीद नहीं एक बार आज आने दे उसे, फिर देखना तुम दोनों मा बेटी का क्या हाल करेगा वो. दादी ने अपने बेटे का नाम लेकर रिया और रेवती को डराने की कोशिश की थी. लेकिन इस रिया को तो पता ही नहीं था कि दरसल दादी उसके पिता के बारे में बात कर रही थी इसलिए इस वक्त उसके उपर किसी भी नाम का कोई फर्क नहीं पड़ा था. अशोक हो या विशोक, मैं किसी से नहीं डरती, याद रखना तुम लोग. दरसल दादी ने रिया के सामने रेवती की बेईसती करके जैसे किसी नागिन के सर पर पैर रख दिया था. उस रिया के अपनी मां के साथ रिष्टे चाहे जैसे भी रही होंगे. लिकिन ये रिया किसी भी हालत में अपनी मां के खिलाफ एक शब्द भी सुनने को तयार नहीं थी. किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर रिया को हो क्या गया था. कहीं सर पर चोट लग जाने के कारण उसका दिमाग तो खराब नहीं हो गया था. जबकि रिया को अब अपने सर पर लगी उस चोट के बारे में जानने की जल्दी थी. इसलिए सब ही के वहां से निकलने पर जैसे ही वो कमरा खाली हुआ. रिया धम से आकर अपने बिस्तर पर बैठ कई. और सब से पहले उसने अपनी नहीं बाली दोस्त को आवाज लगाई. हाँ जी मैटम जी, अब बताओ कि ये पुरा मामला क्या है? असल में तुम हो कॉनर ये सारी की सारी पल्टन इहां पर क्यों आई थी? लेकिन दूसरी तरफ से कोई भी आवाज में आई थी. कमाल है, अभी कुछ देर पहले तक जबर मुझ खोलना पड़ा था. मैं रिया हूँ. लेकिन शायद रिया को उसका जवाब ठीक से समझ नहीं आया था. वो तो मैं हूँ, इसलिए जो भी कहना है साफ साथ कहो. मेरा मतलब है कि इस वक्त तुम जिस शरीर में हो, वो मेरा है और मेरा भी नाम रिया ही है. इस बाहर उस मरी हुई रिया को अपनी बात ठीक से समझानी पड़ी थी. पर इस वक्त सिचुएशन कुछ ऐसी थी, कि रिया के पास सवालों की लंबी चौडी लिस्ट तयार हो गई थी. इस बात का अंदासा तो मुझे पहले से हो गया था. इसलिए अच्छा ही हो और जो तुम ने अब कनफर्म कर दिया. लेकिन तुम हूँ कहां? और इस तरह से टेलीपैथी के जरीय मत से बात क्यों कर रही हो? क्योंकि कल रात को ही मेरी मौत हो चुकी है. यह सभी लोग मेरी ही फैमिली के हैं और कल रात इन लोगों से जगड़ा होने के कारण मैंने अपना सर दीवार पर मार कर आत्मत्या कर ली थी. अपनी मौत की खबर सुनाते हुए उस आत्मा की आवास थोड़ी कम भीर हो गई थी. वो तो यह बात है, इसलिए मेरे सर पर पट्टी बंदी हुई है. हाँ, उस आवास में छुपे दर्द को बड़ी ही आसानी से महसूस किया जा सकता था. लेकिन यह बताओ कि तुम तो मर चुकी हो, पर तुम्हारे शरीर में फिर मैं क्या कर रही हूँ? और यह कौन सी जगा है? रिया एक ही सांस में सारी की सारी बातें पूछती जा रही थी. तुम्हारा मेरे शरीर में आना भगवान की मर्जी है. तुम इस वक्त अली बाग में हो. य यह साल 1983 चल रहा है, क्योंकि इसी साल में मैं 20 बरस की हो गई थी. एक बार फिर यह इस शरीर की असली मालकिन की आवाज थी. यह सब सुनकर दिया कि पूरे शरीर में कम-कभी भैल गई थी. क्योंकि अचानक ही वो अपने समय से 40 साल पीछे कैसे बहुत सकती थी. अपने 27 सा कि किसी चमतकार के बारे में कभी नहीं सुना था. उसके आँखों में दहशत में जराने लगी थी. लेकिन उसको डराने के लिए सब तो कम ही था, क्योंकि अभी अभी उसका ध्यान दूसरी बात की ओर चला गया था. एक मिनट, एक मिनट, तुम्हारे कहने के मताबिक तुम मर चुकी हो. इसका मदलब कि अभी मैं एक आत्मा से बात कर रही हूँ. ये कहते-कहते रिया के लिए अपना थूप निकलना मुश्किल हो गया था. उसको आगे कोई भी सवाल पूछने के लिए शब्द ही नहीं मिल रहे थी. तुमने पुल-पुल ठीक समझा है. और चुं आत्मा की आवाज थी. इस अच्चाई को सुनकर दियान अपना सरपीट लिया. ये भगवान, मैंने अपनी लेक परिवार और रिष्टेनाति जरूर मांगे ते तुछ से. लेकिन क्या कोई भगवान अपने भक्त की बात इतनी बुरी तरा से सुनता है? अगर तेरी मेरे सा अब मैं इस तूफान का सामना कैसे करूँगी? वैसे तो रिया अपने इस दुख का मातम मनीमन मना रही थी. लेकिन मड़ चुकी रिया से भी कोई बात चुपी तो थी नहीं. पर सब कुछ जानते बूजते हुए भी उसने कुछ नहीं कहा था. क्योंकि उसको पता था कि र चीत और आगे तक चापाती. इससे पहले ही बाहर से आ रहे शोरगुल ने उनका ध्यान अपनी तरफ कर दिया था. क्या हुआ? बड़ी जल्दी परिशान हो गई. ये तो इन लोगों का दिन रात का काम है. इसके बिना तो इनका खाना ही नहीं पचेगा. इसलिए तुम भी इस उठा पटक की आदत डाल लो. इंपॉसिबल. आइप कांट टॉलरेट आव दिस नॉंसेंस अनिमोर. ये कहकर जुंचलाते हुए दिया बाहर की तरफ चाने लगी. बाहर वालों को तुम्हारी अंग्रेजी में गिटर पिटर समझ में नहीं आएगी. औरता बात और बि लगी हुई थी. वैसे इस बार भी दादी नहीं पूरे घर को आसमान पर उठाया हुआ था. क्यूंकि उनके हाथ पीछे की पाड़े में छुपा कर रखे हुए अंदे लग गए थे. हाई हाई इस बुढ़ापे में अब यही दिन देखना बचा रह गया था. पता नहीं उ थोटी वाली शेली बुआ है जो कहीं भी आग लगाने के लिए हर वक्त हाथों में तीली लेकर घुंती रहती हैं. रिया के बिना पूछे ही उसके मन की आवाज ने उनका इंट्रोडक्शन दे दिया था. वैसे पूरे मामने को जानने के लिए दोनों रियाओं को ज्यादा इंतिजार नहीं करना पड़ा था. क्योंकि बात का बतंगर बनाने के लिए ये घर पूरे इलाके में खासा मशूर था. अरे क्या बताओं बेटा, इस चुड़ेल के तो करम ही ऐसे हैं कि इसको अपने पास बुलाने के लिए भगबान ने भी मना कर दिया. अब पता नहीं क कब तक हमारी चाती पर मून डलती रहेगी. शुद्ध शाकाहारियों का घर है ये, जिस घर में आज तक प्यास लेसन भी नहीं बना. उस घर में इस पापन ने अंडे चुपा कर रखे थे. पैसे घर में अंडे आये कहां से? दादी को कोई भी जवाब देने से पहले रिया को गुनहगार के बारे में जानना था. इसलिए उसने अपने मन में सवाल जवाब करना चारी रखा हुआ था. नहीं चुरा कर लाई थी शुभाताई के हां से. देखो, लाने में पैसा भी नहीं लगा. और अगर मैं इनको बेच पाती तो फिर जो पैसा मिलता, वो पूरा क पूरा मुनाफाई होता ना? पता लग रहा था कि मरने वाले दिया को किसी से भी डर नहीं लगता था. उसके इस अजीब वो गरी तर्प को सुनकर दिया का अपने बाल नोचने का मन कर रहा था. लेकिन पहले वो इस पूरे ड्रामे को बंद करना चाहती थी. इस उमर में आ दादी को इसको जली कटी सुनाने का मौका मिल गया था. यह सब इस डायन का ही किया हुआ है. इसने ही मेरी पोती को मेरे खिलाफ भड़काया है. आज में इसे जन्ता नहीं छोड़ोंगी. यह कहकर दादी तेजी से रेवदी की तरफ लपकी. और इससे पहले की रिया कुछ भी कर पाती. उन्होंने जन्नाते दार थपड रेवदी के गालों पर जड़ दिया. तादी! कुछ दिर पहले ही मैंने आपको चेतावनी दी थी. उसके बाद मेरी मा को हाथ लगाने के आपके हिम्मत कैसे हुई? आपको मा से माफ मी मागनी पड़ेगी. इस वक्त रिया की आखों से आग बरस रही थी. और रेवदी चुपचाप सर चुका कर वहीं पर खड़ी थी. उसकी आँखों से गिर रहे आंसू इस खामोशी के पीछे छुपे दर्द की सारी कहाने बयान कर रहे थे. जिस घर में तुम्हारी इज़त नहीं होगी मा, अब हम वहाँ एक दन भी और नहीं रुकेंगे. ये कहते हुए रिया रेवदी का हाथ पकड़ कर उसको वहाँ से ले जाने लगी थी. अरे जाओ जाओ, दो दिनों में आटे दाल का भाव पता चल जाएगा, तो खुदी रोती गिड़ी कड़ाती हुई वापस आ जाओगी. कोई अपने घर की च रिया वागई में घर छोड़ कर चली जाएगी? क्या रेवदी इस फैसले में उसका साथ देगी? क्या लगता है आप लोगों को? क्या होंगे इन सबी सवालों के जवाब? ये जानने के लिए सुनते रहिए हमारी ये नई सीरीज इस जिन रेवदी की 1983 वाली बात सुनकर र 440 बोल्ट का करंट सीधे उसके दिमाग में दोडा दिया हो. क्या? क्या कहा आपने? लेकिन उससे कुछ भी दुबारा कहने से पहले रेवदी रिया को देखने लगी. एक अचीब सा सवाल था उसकी आखों में. जिसे वो पूछना तो चाती थी लेकिन मुह से निकालने ही पा रही थी. क्योंकि उसकी बेटी ने अपनी मां के साथ बैठ कर बातचीत करने वाला रिष्टा कभी रखा ही कहा था. फिर अभी लिया की तब्यत भी बिल्कुल ठीक नहीं थी. ऐसे मुझको सबसे ज्यादा जरूरत अपनी मां की ही थी. क्या बात है बेटा? क्या आपी अभी तब ये ठीक नहीं लग रही है? रेवदी ने बड़ी ही प्यार से दिया के सर पर हाथ फेड़ते हुए, लेकिन संभल संभल कर कहा था. क्योंकि अपनी बेटी की गुसेल स्वभाव से वो बहुत अच्छी तरह से वाकिफ थी. उसका मूड कभी भी बिगड सकता था. क्यों, क्या हुआ? रेवदी का सवाल सुनकर, रिया अपने आपको नीचे से उपर तक चेक करने लगी, कि कहीं रेवदी को उसके उपर किसी तरह का शक तो नहीं हो गया? कुछ नहीं, बस तेरे मूँसे अपने लिए कभी आप शब्द सुनने की आदत ही नहीं रही ना? घर में अगर किसी को भी अपने गुसे का बिल फाड़ना होता था, तो फिर रेवदी को कोजने का काम शुरू हो जाता था, और इसमें खुद उसकी बेटी भी सब के सुर में सुर मिलाने से पीछ नहीं रहती थी. रिया को इस बारे में अभी तक कुछ भी मालूम नहीं था, लेकिन रेवदी की आँखों का दर्द वो आराम से पढ़ पा रही थी. अपने इस नहीं रिष्टे को वो अभी तक समझ तो नहीं पाई थी, लेकिन फिर भी सामने खड़ी इस दुबली पतली काय की नम आँखें उसको बेचैन कर रही थी. उसका बहुत मन कर रहा था कि वो भी रेवदी को मा कहकर बुलाती. कई बार ये शब्द उसकी जबान तक आ भी गया था, लेकिन ये सब जितना मामूली लग रहा था, उतना था नहीं. हर बार उसको ऐसा लगता जैसे किसी ने उसके शरीर का सारा खून ही निचोड़ लिया हूँ, और वो पसीने से नहाने लगती. तबी रिया को किसी के खिल खिला कर हंसने की आवाज सुनाई देने लगी. हरे बोल दो, बोल दो, अब तो ये तुम्हारी ही मा है. कौन है? कौन है? ये कहकर वो हड़ बढ़ाते हुए चारों उन देखने लगी. क्योंकि रिया का जख्म अभी बिलकुल ताजा था और रात में खोन भी काफी बहच चुका था. इसलिए रेवती ने सोचा कि दर्द और कमजोरी की वज़ा से भी रिया बेचैन होगी. मैं जानती हूँ बेटा कि तु इतनी घबराई हुई क्यों है? तु कहन को सब पता चल गया? और रिया नजनी चुरा कर अपने दिमाग में पटर-पटर कर रही उस आवास के साथ वि इंदास रहना? कौन? कौन है? एक बार फिर रिया की तरफ से वही वाला रियाक्शन आया. लेकिन अब रेवती से अपनी बेटी की खराब होती हालत नहीं देखी जा रही थी. लग रहा है तेरा दर्द बढ़ने लगाए. एक काम कर जल्दी से ये मटर पोए खाले, फिर द लालच भी दिला रही थी. इन सब के साथ जैसे ही उसको पोहे मा के हाथों से बने होने के बारे में पता चला. उसने आव देखा न दाव, बस जट से रेवती के हाथों से प्लेट अपने हाथों में ले ली. और देखते ही देखते प्लेट को इस तरह सिससपा चट कर दिया और इतनी देर में पहली बार रिया की नजरों में रेवती के लिए उसकी अपनी बेटी वाला प्यार नजर आने लगा था। लेकिन उसके कुछ भी कहने से पहले ही एक बार फिर रिया को वही आवाज सुनाई दी। लगाना टेस्टी, मा मस्त पोहे बनाती है। खौन, खौन बूला? रिया की साथ हाथ सबको चुल्टा-पुल्टा हो रहा था। इसलिए अजीव और गरीब तरह का ये नया सर्प्राइज अब उसको शौक देने लगा था। लेकिन रिया को इस तरह से हरकतें करती देखकर रेवदी का दिल अब घबराने लगा था। खल राट जो कुछ भी हुआ उसके बारे में आप तू कुछ भी मत सोच, पहले चल्दी से ठीक हो जा, आप तो पेट में कुछ चला गया है, इसलिए तू पटापट से दवाई खा कर आराम कर ले। एक बात फिर रेवदी का हाथ रिया के सर पर चला गया था। रिया देख रही थी कि उसकी इस माँ को तो बस उसकी ही फिक्र थी, अगर उसका बस चलता तो इस हाथ को कभी अपने सर से हताने ही नहीं देती, पर वो अभी तक इस घर के रंगधंग से पूरी तरह से अंचन थी, क्योंकि वो अभी तक रेवदी की बात का कोई जवाब द भी नहीं पाई थी, कि धर धर आते हुए एक साथ कई लोग उसकी कमरे में घुसे चले आने लगे, एक साथ इतनी सारी लोगों को अपने सामने देख कर रिया को जैसे कुछ भी समझ नहीं आया, और रेवती भी हड़ बड़ा हट में आ गई, पर यहां ये सभी लोग रिया चुरा चुरा कर इनको खिलाती रहेंगी, और हम तो जन्म जात नौकर हैं ही इन दोनों के, बस इनका हुकम बचाना ही तो हमारा काम है। ये सब सुनकर रेवती ने तुरंत ही अपनी नजरें जुका ले, और रिया के लिए मान ना मान, मैं तेरा महमान वाली सिचुएशन ह हो गई थी, लेकिन उसकी इस पहेली को सुझाने में इस बार भी उसी आवाज में उसकी मदद की, लो फिर आ गई ये बुढ़िया, कमभक्त मुझे मार कर भी इसका मन नहीं भरा है, अरे अभी तक समझ नहीं आया क्या, दादी है मेरी ये और अब तुम्हारी, क्योंकि मैं तो अब यहां से फुर्र हो चुकी हूँ, कौन, कौन है, एक तो बाहर के हालाद समझना मर्शकिल हो रहा था, उस पर से ये मैडम जी अंदर पैटकर दिमाग का दही बनाने में लगी हुई थी, इतनी सर खपाई तो रिया को आठ महीनों तक उस प्रजक्ट के लिए मेहनत क करने में भी नहीं हुई थी, इस आवास के कारण अब तो वो इतना परिशान हो गई थी, कि जला कर उसने अपने दोनों हाथों से कानों को ही बंद कर लिया, ठीक है, आप नहीं बोलोंगे मैं कुछ भी, लो, चुपो जाती हूँ, अपने आप ही निपट लेना इन सब से, ये सारी बातें जो रिया को सुनाई पड़ रही थी, ऐसा लग रहा था कि वो सिर्फ उसके लिए ही थी, तभी तो इनको अभी तक किसी और ने सुना ही नहीं था, लेकिन रिया को कुछ भी समझ पाने का वक्त भी तो नहीं मिला था, और वो जो लोग इस समय उसके सामने सी कुमारी साहिबा, हम लोगों को पहचानती तक नहीं है, और हमारी बातों से बचने के लिए सिर्फ में कान भी बंद कर लिये, आज पहली बार रिया को महसूस हो रहा था, कि बुढ़ हापे में कमजोर हो जाने वाली बात बिलकुल गलत थी, क्योंकि नई नई बनी उसकी य पर दादी ने अभी तक किसी को एक भी शब्द बोलने का मौका नहीं दिया था, सुबह से उठने के बार से रिया के दिमाग की जो कसरत होई थी, वो तो बस चलती ही जा रही थी, अब तो सावास ने भी उसकी मदद करना बंद कर दिया था, इसलिए अब जो करना था, उसक सबसे पहले अपने हाथों को कानों पर से हटा लिया, जबकि दादी कर टेप रिकॉर्डर तो चलता ही जा रहा था, उनके पास शायद रिया को जी भर कोसने के अलावा कोई दूसरा काम नहीं था, मेरी तो समझ नहीं आता कि जब मरना ही नहीं था, तो रात में इतना करने की क्या ज़रूरत थी, रिया की तो जैसे जबान पर ताला लग गया था, उनसे क्या कहती है और क्या नहीं कहती, क्योंकि उसने आज तक इस तरह से लगातार बगवास करते हुए किसी को भी नहीं देखा था, अब पॉलिटेक्स में हैं क्या, क्या, क्या मतलब भी तु तुम तड़ाक में लड़ने की आदत नहीं थी, लेकिन चुप-चाप सब की बातें सुनते जाना भी उसकी फितरत में नहीं था, उसकी बात सुनकर दादी का पारा भले ही सात्वे आसमान पर पहुंच गया था, लेकिन हर बार कुछ ना कुछ बोलने वाली उस आवास को त लेकिन दादी के लिए तो यह सब करेले के उपर नेम चड़ने की जैसी बात हो गई थी, अरे बेशरम नड़की, बड़े छोटे का लिहास तो पहले भी नहीं था तुझे, लेकिन आप तो तुने हद कर दी, तेरी हिम्मत कैसे उमत से इस तरह से बात करने की, और उपर से ह तो फिर दोस्ती पक्की, इस बार रिया ने कुछ कही बिना ही, बस हां में अपना सिर हिला दिया, तो अब मेरी बात ख्यान से सुनो रिया, इन लोगों से अगर निपटना है, तो तुम्हें इनसे इनकी जबान में ही बात करनी पड़ेगी, मतलब रिया को सावास की कही हु चुरा चुरा कर बेटी को खाना खिलाती है, और बेटी अपनी ही बेहनों के मुँपर कीचर भीक कर भाग जाती है, बस बहुत हुआ ये तमाशा, अब मैं तुम दोनों को एक सेकिन भी इस घर में बरदाश्ट नहीं करूँगी, चलो निकलो मेरे घर से, और ये कहकर दाद कि मुँसे निकल कर आई है मेरी बच्ची, ये सब सोचना मेरा काम नहीं है, मैंने एक बार कह दिया कि अब तुम दोनों इस घर में नहीं रह सकती, तो नहीं रह सकती, बड़ोसी भी अब हमारे घर की तरफ पीठ करके चलने लगे हैं, और ये सब हुआ है तुम्हारी बेट कि अवाली मुस्कुराहट नजराने लगी थी, लेकिन भले ही रिया को अभी तक इस घर की सिचुएशन ठीक से समझ में नहीं आई थी, लेकिन अब उसको कोई भी मां की ममता से अनचान नहीं कह सकता था, और आज उसकी वही मां बिना किसी कसूर के एक पत्थर दिलौरत के पैरों पर अपना सर छुका कर रो रही थी, और ये बात कम से कम उस अनाथ रिया को तो बर्दाश्ट से बाहर ही थी, भले ही अब तक वो रेवती के लिए अपने मुझ से मां शब्द नहीं निकाल पाई थी, इसके बावजूद ये सब देख कर उसका खोन खौलने लगा थ और इस बार उसको अपनी आवाज निकालने के लिए उस अंजान आवाज की मदद लेने की भी जरूरत नहीं पड़ी, बस करो मा, कोई जरूरत नहीं है ऐसे लोगों के पैर पकड़ कर उनके आगे रोने की, रिया की चीक सुनकर उस कमरे की दीवारे भी हिलने लगी थी, औ उसकी जगह दिलाने में काम्याब हो पाएगी, रिया को बार बार सुनाई देने वाली आवाज थी किसकी, वो आवाज रिया से क्या चाहती थी, उस आवाज वाली लड़की की मौत कैसे हुई थी, क्या रिया इस घर के लोगों के दिलों में अपने लिए जगह बना बिना किसी देरी के रिया रेवती के पास पहुँच गई थी, आज तक किसी भी काम को लेकर रिया के प्रदर्शन का रिकॉर्ड कुछ ऐसा रहा था, कि रेवती के मन में उसके परिनाम को लेकर डर बैठ कया था, इसी घबराहट में जैसे उसकी भूख ही मर गई थी, पर अ पर उसके इस सवाल का जो जवाब आया उसकी तो कलपना भी उसने नहीं की थी अब तो इस काम माम के बारे में सोच ना छोड़ दे मा क्योंकि तेरी बीटी ने सोच लिया है कि उसे क्या करना है डेवती की माथे पर पड़े हुए पल अब और भी गहरे होने लगे थे क्योंकि रिया के इस तरह के हवाई किलों से उसको हमेशा से ही बहुत घबराहट होती थी अब क्या सोच लिया तुने? रेवती के मुँ में रखा हुआ पानी गले के नीचे नहीं उतर पा रहा था माव तेरी बेटी ने फैसला किया है कि वो नौकरी करेगी और देखना जल्दी हमारे पास भी बंगला, गाड़ी, नौकर, चाकर सब होंगे रिया की सोच उसकी काबिलियत के मताबिक ही थी उसने कोई मजाक नहीं किया था क्योंकि आखिर पूरे एशिया में लगातार पांच सालों तक Employee of the Year का अवार्ड अपने नाम करना कोई हसी का खेल तो था नहीं पर इन सब में वो ये भूल रही थी कि इस वक्त वो वो नहीं थी जिसके बल पर उसको अपने नाम के जंडे गाड़ना इतना आसान लग रहा था लेकिन रेवती ये भूलने की गलती नहीं कर सकती थी कि जिस लड़की को दूद का बरतन उठाकर रसोई तक लाने में भी पसीने आ जाते थे आज वो नौकरी करने की बात कर रही थी पस यही सोचकर रेवती के मूँ में फंसा हुआ पानी अपने आप ही बाहरा गया और वो जोल-जोल से खासने लगी क्या कहा तुने तुने नौकरी करेगी रेवती के घबराहट उसकी आवाज से ही समझी जा सकती थी तेरी तब्यत तो ठीक है ना बेटा थी सर पर लगी चोट का सर तेरे दिमाग पर तो नहीं हो गया जैसे भी आज कल तु मुझे बदली-बदली से लगने लगी है तो अब कुछ मत सोच और थोड़ा खाकर आराम कर ले रेवती उसको बड़े ही प्यार से समझाने लगी थी ऐसा नहीं था कि रिया से अपनी मां का डर छुपा हुआ था इसलिए पहले वो रेवती का विश्वास चीतना चाहती थी अरे मां तु परिशान क्यों होती है बस वो अपनी बेटी पर भरोसा रख लेकिन रिया का ये दिलासा रेवती के लिए नाकाफी ही था क्योंकि वो हमेशा से रिया की हरकतों को देखती आई थी अब मैं तुछ से कैसे कहूँ बेटा कि मुझे वाकई में तेरी इन बातों का बिल्कुल भी भरोसा नहीं है ऐसी बातों को दिमाग में लाते हुए भी रेवती को बुरा लग रहा था क्योंकि अपने ही बेटी की बातों का विश्वास ना कर पाने का उसको बहुत दुख था पर रिया अपने फैसले पर अड़ी हुई थी लेकिन इस काम में उसको इस शरीर की असली मालकिन की मदद की जरूरत थी रिया रिया तुम मेरी बात सुन रही हो हाँ बोलो क्या बात है अंदर से वही चिर परिचित आवास आने में जरा भी देर नहीं लगी तुमारे सारे सर्टिफिकेट्स और मार्कशीट्स कहां रखे हैं नौकरी के लिए अपलाई करने से पहले विया के लिए अपनी इस नई पहचान की क्वालिफिकेशन के बारे में जानना बहुत जरूरी था वो अपने इस डिसीजन को लेकर इतनी श्योर थी कि अपनी बात का कोई भी जवाब ना मिलने के कारण तुरंधी इरिटेट हो गई थी अरे बताओ ना मैंने तुमसे कुछ पूछा है लेकिन शायद अपनी मौत के बाद पहली बार इस वाली दिया को अपनी जिंदगी की किसी कमी का एहसास हो रहा था इसलिए इस बार उसने जवाब दो दिया लेकिन उसकी आवाज में काफी हिच के चाहर थी उस काले वाले बाग में सबसे नीचे ही वो फाइल रखी है उसका इतना कहना था कि रिया काले बाग पो लेने के लिए मुड़ गई फिर तुरंत ही उसको वो फाइल बताई हुई जगा पर मिल गई लेकिन जैसे ही उसने फाइल खूली अंदर का नजारा देख कर जैसे उसके होशी उड़ गए वो रिया तो 10 भी पास नहीं कर पाई थी ये सब देखकर गोल्ड मेडलिस्ट एमबी ए पास इस रिया की आँखों के आगे अंधिरा चाने लगा था क्योंकि अब कुछ भी नहीं हो सकता था उसकी सारी की सारी नालेज बिना किसी सर्टिफिकेट और मार्कशीट के बेकार थी रिया नौकरी के बारे में सोच भी नहीं सकती थी उसकी आँखों में आंसु आ गए थे लेकिन मरने के बावजूद उस रिया को अपनी गलती का एहसास हो गया था जिन्दगी के बड़े बड़े दुख और तकलीफें भी जिस लड़की को तोड़ नहीं पाए थे आज बिना किसी गलती के वो अपने आपको बहुत ही असहाई महसूस कर रही थी पर सामने बैटी रेवती से उसका ये दुख छुपा हुआ नहीं था लेकिन उसके बस में कुछ भी नहीं था इसलिए अपनी बेटी को हिम्मत देने के लिए उसने उसको गले से लगा लिया था लेकिन रिया खुद से ज्यादा अपनी मां के लिए दुखी थी क्योंकि वो सारी दुनिया के खुशियां रेवती की जूली में डाल देना चाहती थी वो जानती थी कि सुबह से माने ठीक से कुछ भी अपने पेट में नहीं डाला था पर अब तो दोपहर भी ढलने वाली थी ऐसे में क्या सुबह का फान का पन शाम को भी जारी रहेगा बड़े ही विश्वास से वो अपने बल पर मां को लेकर आई थी लेकिन पहले ही दिन वो उनके भरोसे पर खरी नहीं उतर पा रही थी कुछ देर तक उसी तरह से सर चुका कर बैठी हुई थी लेकिन इस तरह हाथ पे हाथ रखकर तो काम नहीं चल सकता था और नहीं हताश होने से जिन्दगी चूंकि उसके लिए जॉब का उप्शन बंध हो चुका था पर फिर भी जिन्दगी में कुछ करने के रास्ते खुले हुए थे इसलिए घर के लिए खाना जुटा कर लाने की जिद के साथ वो फिर बाहर निकल गई और इस बार किस्मत ने उसका ज्यादा इंतिहान नहीं लिया क्योंकि वहां से थोड़ी दूर तक चलने के बाद उसको चाय की एक टपरी नजर आई टपरी का मालिक सर पर हाथ रख कर बैठा था उसकी हालत देख कर वो खुद को मुस्कुराने से नहीं रोक पाई दुनिया में कितना गम है अपना गम सबसे कम है बस यही सोच कर वो उस दुकांदार किशन के पास पहुंच गई क्या बात है काका आप इतने परिशान क्यों लग रहे हैं क्या बताओं बेटा सुबह से शाम होने को आई लेकिन बोहनी के नम पर एक पैसे की भी कमाई नहीं हुई सब कहते हैं कि अगर ऐसी ही चाय पीनी है तो फिर बाहर चाकर पैसा क्यों खर्च करें बेटा अगर रात तक मेरी कुछ भी कमाई नहीं हुई तो फिर मेरे बच्चों को भूका ही सोना पड़ेगा अपनी तकलीव बयान करते हुए किशन का गला भरने लगा था पर उसकी कहानी सुनने के बाद रिया को अपनी हालत पर तरसाना बंध हो गया क्योंकि इस वक्त उसकी सिचुएशन भी ठीक वैसी थी तब ही उसके दिमाग में एक आईडिया आया रिया ने चट से किशन से पूछा काका आपकी घर में मसाले तो होंगे ना आया ना बेटा लेकिन उन मसालों से तुम क्या करोगी किशन की समझ में कुछ नहीं आ रहा था अब बस मसाले ले आये और फिर देखेगा कमाल कैसे यहां लोगों की भीड जमा हो जाएगी वो जानती थी कि 1983 के लोगों ने मसाला चाय जैसी किसी भी चाय का स्वाद कभी नहीं लिया होगा जब कि इस काम की profitable future के बारे में उसको अच्छे से पता था उसका आत्मविश्वास देखकर किशन ने आगे कुछ भी पूछना सही नहीं समझा और चुप चाप अपने घर से मसालों के सारे के सारे डब्बे उठा कर लिया आया पर इस काम में हाथ डालने से पहले ही रिया के लिये कुछ बातों को साफ करना जरूरी था लेकिन काका इस काम में हमको जितना भी मुनाफ़ा होगा हम उसको आधा-धा बाट लेंगे क्योंकि इस वक्त हालत के हिसाब से हम दोनों ही एक नाव की सवारी कर रहे हैं किशन को इस बात से कोई भी आपती नहीं थी क्योंकि उसको तो वैसे ही यकीन नहीं था कि रसोई में रहने वाले ये मसाले उसकी किसमत को पलटने का कमाल भी दिखा सकते थे मुझे तुमारी शर्त मन्जूर है बस फिर क्या था? कुछ ही मिनटों के अंदर रिया ने महमूली लगने वाले रसोई के उन्हीं मसालों से ऐसी शांदार मसाला चाय तयार कर दी जिसकी खुश्बू को सूंगते हुए आने जाने वालों के पैर अपने आप ही उस टपरी के सामने रुखने लगे उसके बाद तो रिया और किशन दोनों को सर उठाने की फूर्सत नहीं मिल पाई यहां तक की दुकान बंद करने के लिए उन्हें लोगों को बिना चाय पिलाए ही लोटाना पड़ा उन कुछ घंटों के अंदर ही किशन की चाय अणोस-पडोस के गाउं तक मशूर हो गई क्योंकि 40 साल पहले इस तरह की मसाला चाय का कोई चलन नहीं था इसलिए सभी को उसका स्वात किसी अमरत से कम नहीं लगा था उसके बाद रात में जब रिया को उसकी कमाई का हिस्सा मिला तो वो पूरे 500 रुपिय थे यानि अब कुछ दिनों तक तो घर का खर्चा चल नहीं सकता था वैसे तो रिया के लिए ये रकम बेहत मामूली से ही थी लेकिन फिर भी उन नोटों को अपने हाथों में लेकर उसकी आखों में आसु आ गए थे क्योंकि आज पहली बार उसने अपने ले नहीं बलकि अपनी मां के लिए कमाई की थी उसके बाद तो रिया के कदम दो सेकेंड भी उस जगा पर नहीं रुके किशन से भी अपने खुशी छुपाई नहीं छुप रही थी वो उससे कल आने के बारे में पूचता रह गया पर रिया को तो जैसे किसी की भी आवाज सुनाई नहीं दे रही थी क्यूंकि उसकी मां घर पर भूखी बैठी अपनी बेटी के आने की बात जो रही थी क्यूंकि उसी जोपड़े की जमीन पर पैर रखकर पहली बार उसने रेवदी के हाथों में उसकी बेटी की पहली कमाई रखी थी मैंने कहा था ना मा कि अपनी बेटी के होते हुए तुमको किसी भी बात की चिंता करने के जरूरत नहीं है रिया की शब्दों को सुनकर रेवदी की पलकें कीली होने लगी थी पर होटों पर मुस्कुराहट के आने से पहले ही उसके चहरे पर आशंकाओं के बादल खिरते नजर आने लगे जिनने देखकर रिया को रेवदी का डर समझने में देर नहीं लगी कुछ भी मत सोचो मा क्योंकि ये सब कुछ तुम्हारी बेटी किसी के घर से चुरा करने ही लाई है तेरे हाथों पर रखे हुए ये पैसे मैंने अपने मेहनत से कमाए है रिया की इस बात में रेवदी की मुस्कान उसको लोटा दी आज तुने मुझे मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी दिया रिया तुने तो पलक चपकते ही मेरे सारे दुखों का अंत कर दिया जस्दाओं में कभी मेरी आँखे शर्म के मारे चुकी रहती थी आज उसी जगा पर तुने मेरा सर गर्व से उच्छा उठा दिया रेवदी के आशिरवात के ख़साने ने इस सुंदगी में आनके रिया के सारे मलाल को धो दिया था तभी रिया के शरीर में एक अजीब सी हल्चल होने लगी वो तुरंत ही समझ गई थी कि उसके मन में बैठी रिया उससे बात करने के लिए बेजयन होने लगी बड़ी भूक लगी है मा तू पटापट से खाना लगा दे मैं बस दो मिनट में बाहर से आती हूँ पहले वाली बात होती तो रेटी सवालों की जड़ी लगा देती पर उसको अपनी बेटी पर अब पूरा भरोसा हो चुका था इसलिए उसने कुछ नहीं पूझा लेकिन इधर जैसे ही रिया बाहर आई उसको कुछ भी बोलने का मौका नहीं मिल पाया मैंने तुम से कहा था ना रिया कि जिस दिन तुम मेरी सिंदगी को समभालना शुरू कर दोगी उसी दिन में हमेशा के लिए इस शरीर से निकल जाओंगी आज ना सिर्फ तुमने मेरी इज़त को समभाल लिया बल्कि ये भी थाबित कर दिया कि मेरी जगा तुमको लाकर उस उपर वाले ने कितना सही फैसला किया था इसलिए अब इस फैसले के रास्ते पर ही हम दोनों को आगे पढ़ना होगा लेकिन अभी तो रिया अपने उस नटखट दोस्त के साथ नजाने कितनी बातें करना चाहती थी पर हमेशा की तरह आज भी उसने रिया को कुछ भी बोलने का मौका नहीं दिया नहीं रिया आज मुझे रोखने की कोशिश मत करना क्योंकि अब मेरा काम खत्म हो चुका है इसलिए मुझे जाना ही होगा और इतना कहकर वो रोखनी रिया से अलग होते हुए धीरे धीरे आकाश की गहराईयों में खो गई और रिया जमीन पर खड़ी खड़ी बेबस आँखों से उसे देखती रह गई क्योंकि उसको तो खुछ भी कहने का मौका ही नहीं मिल पाया था क्या रिया अपनी दोस्त के विश्वास पर घरी उतर पाएगी लिकिन क्या होगा अगर रेवदी को उसकी सचाई के बारे में पता लग गया तो क्या रेवदी उसकी बातों पर यकीन कर पाएगी क्या रिया उन विखरे हुए रिष्टों को समेट पाने में काम्याब होगी जिनकी नफरत ने उसको और रेवदी को घर छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया था क्या लगता है आप लोगों को क्या होंगे इन सभी सवालों के जवाब ये चानने के लिए सुनते रहे